Hello and welcome दोस्तों Gyan CAMPUS, आपके अपने यूट्यूब चैनल Gyan CAMPUS में आपका स्वागत है। दोस्तों आज के Video Lecture में हम पढ़ेंगे Digital Energy Meter। तो दोस्तों ये Video Lecture है Electrical third semester second year वालों के लिए। सब्जेक्ट है आपका EIM यानी Electrical Instrument And Measurement। जैसा कि पिछले Video Lecture में हमने इंडक्शन टाइप एनर्जी मीटर पढ़ा था, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो आप प्लेलिस्ट में जाकर सारी वीडियोस देख सकते हैं या फिर डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं, आपका ज़्यादा समय ना लेते हुए आज का लेक्चर शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले एक और बात दोस्तों, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिएगा, चैनल पर नया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा ताकि फ्यूचर में आने वाली अपडेट्स आपको सबसे पहले मिल सके। तो देखते हैं Digital Energy Meter क्या होता है। ये फाइव मार्क्स में आ सकता है, ज़रूर आता है हर साल, किसी न किसी एक सेट में आएगा। तो ये आपका है एनालॉग एनर्जी, यानी देखिए यहाँ पे अभी तक हमने एनालॉग एनर्जी मीटर वगैरह के बारे में जाना और एनालॉग एनर्जी मीटर होते कैसे वो सब जाना। अब डिजिटल के बारे में जानेंगे तो क्या होता है देख लेते हैं। Digital energy meter analogue energy meter की तुलना में अधिक उपयोगी होते हैं। इन एनर्जी मीटर को सॉलिड स्टेट डिवाइस से बनाया जाता है। इस एनर्जी मीटर में मापी गई ऊर्जा को लिक्विड क्रिस्टल डिस्प्ले यानी एलसीडी की सहायता से प्रदर्शित किया जाता है। Digital Energy Meter को निम्नलिखित चार भागों में बांटा जा सकता है। देखिए Digital Energy Meter भी चार टाइप के होते हैं। कौन कौन से? सप्लाई यूनिट पहला आपका, दूसरा मीटर यूनिट, तीसरा रियल टाइम क्लॉक यूनिट जिसे R T, R T C unit भी कहते हैं, और फोर्थ है आपका डिस्प्ले यूनिट। तो पहला देख लेते हैं सप्लाई यूनिट क्या होती है। सप्लाई यूनिट में आपका सप्लाई यूनिट में टर्मिनल बॉक्स तथा करंट ट्रांसफार्मर यानी सीटी व पोटेंशियल डिवाइडर आदि आते हैं। टर्मिनल बॉक्स, टर्मिनल बॉक्स में सप्लाई के आर वाई बी यानी थ्री फेज को मीटर से जोड़ा जाता है तथा करंट ट्रांसफार्मर यानी जिसे सीटी कहते हैं, पोटेंशियल डिवाइडर क्रमशः करंट तथा वोल्टेज के मान को सॉलिड स्टेट डिवाइस के उपयोगी मानक कर देते हैं। इतना लिखने के बाद आप डायग्राम दिखा देते हैं इसका, फिर आगे बढ़ते हैं। तो ये आपका डिजिटल मीटर का डायग्राम होता है। थोड़ा ये लंबा डायग्राम है तो मैं आपको थोड़ा-थोड़ा करके दिखाऊंगा, आप स्क्रीनशॉट लेके इसे बना सकते हैं। ये पहले यहाँ पे आपको तीन बॉक्स दिखेंगे, दो बॉक्स दिखेंगे और दो छोटे बॉक्स दिखेंगे। पहला four quadrant metrola metrology processor for active and reactive power energy measurement, ठीक है। आपका इस टाइप के कुछ ब्लॉक्स बने रहेंगे, एक दो तीन चार पाँच छः, ठीक। यहाँ पे दूसरा रहेगा कंट्रोल प्रोसेसर जिसे data processing, display, measuring management, serial communicator. यहाँ पे आपका मेमोरी का एक बॉक्स रहेगा, आरटीसी रियल टाइम क्लॉक जिसे हम कहते हैं, ऑप्टिकल पोर्ट, और यहाँ पर आपका एनर्जी मीटर का ये जो नंबर शो करते हैं वो लिखा रहेगा, ठीक। तो कुछ आपके तो आपके यहाँ से तीन एरोज नीचे की तरफ आएंगे। देखिए ये यहाँ पे एक ब्लॉक्स और बनेगा आपका पोटेंशियल डिवाइडर, जिसे पावर सप्लाई विद प्रोडक्शन या फिल्टर्स कहते हैं, जहाँ पे हमारी सारी पावर्स फिल्टरित होती हैं। ठीक है, ये करंट ट्रांसफार्मर वन है हमारा, करंट ट्रांसफार्मर टू, थ्री, फोर, तो ये आपके चारों करंट ट्रांसफार्मर्स हैं। तो यहाँ से आपकी यूनिट्स एक इसमें, एक यहाँ पे फेज़ और सप्लाई जुड़ेगी, एक फेज़ और सप्लाई इसमें आएगी और एक फेज़ सप्लाई इसमें जुड़ेगी। ठीक, देन उसके बाद आपका जो होगा यहाँ करंट ट्रांसफार्मर से एक फेज फेज़ निकल कर यहाँ पे आएगा आपका टर्मिनल बॉक्स में, जिसे आर फेज़ कहते हैं। थ्री फेज़ है हमारा, ये देखिए आर वाई बी फेज़, ठीक, और एक न्यूट्रल है। तो पहले वाले करंट ट्रांसफार्मर से एक यूनिट इसमें जुड़ेगी, फिर दूसरे वाले से निकल के एक इसमें फे, पहले फेज़ को फेज़ से जोड़ देंगे, ठीक। देन उसके बाद यहाँ से हम एक यहाँ पे पोटेंशियल में ले जाएंगे फिल्टर में आर का फेज़ का, ठीक। देन उसके बाद पहला आपका दिखा देते हैं, करंट ट्रांसफार्मर की एक यूनिट इससे जुड़ी जाएगी। देन इसी प्रकार इस फिल्टर वाले का एक सप्लाई यूनिट फोर्थ वाले करंट ट्रांसफार्मर से जाएगा। ध्यान से समझिए, समझ आ जाएगा। इसी प्रकार इसका यहाँ से इससे जुड़ जाएगा। देन उसके बाद दूसरे का इसमें और इसमें तीसरे का इसमें बी वाले में, और न्यूट्रल का एक आप न्यूट्रल मिला देंगे। और न्यूट्रल इसी प्रकार आपका ये जो है, ये आपका R S C two thirty port, ये आपका पोर्ट होता है, इसका एक फेज़ जो होगा आपका यहाँ ऊपर कनेक्टेड रहेगा। देखिए ये जा रहा है ना, ये ये आपका जाएगा ऊपर, ऊपर यहाँ पे कनेक्टेड हो जाएगा। तो आप देख लीजिए, थोड़ा कहीं मिस्टेक हो तो आप देख के स्क्रीनशॉट लेके बना लीजिएगा आराम से। तो यहाँ पे एक फेज़ बाहर निकल जाएगा, एल वन जिसे कहते हैं, आपका ये आर वाला बाहर चला जाएगा। देन इसका ये दूसरा सिरा आप यहाँ पे निकाल देंगे एल इधर। इसी प्रकार वाई वाले में आप करेंगे, इधर एल टू चला जाएगा और इसका फेज़ इधर निकल जाएगा। इसी प्रकार बी वाला फेज़ बाहर एल थ्री की तरफ चला जाएगा और इसका फेज़ इधर। अब एक न्यूट्रल लाके कॉमन कर देंगे, ठीक, और यहाँ पे न्यूट्रल एक, ये आपका लोड हो जाएगा। तो कुछ इस तरह का Digital Energy Meter का ये लॉन्ग डायग्राम है, प्रैक्टिस करने पे आ जाएगा। तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए, एक बार मैं स्टार्टिंग से दिखा देता हूँ। तो देखिए स्टार्टिंग से आपका डायग्राम कुछ इस तरह दिखेगा, आप इसे अच्छे से बना लीजिएगा। अगर आप कहेंगे तो इसका पीडीएफ मैं अपने टेलीग्राम चैनल पे दे दूंगा, आप वहां से देख सकते हैं, लेकिन कमेंट करना पड़ेगा और पीडीएफ तभी मिलेगा जब टेलीग्राम चैनल आप ज्वाइन कर लेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं।
तो पहला पॉइंट लिखने के बाद सेकंड हमारा मीटर यूनिट लिखेंगे डायग्राम बनाने के बाद, ठीक है। Digital Energy Meter का यह सबसे महत्वपूर्ण भाग है जिससे मीटर की संपूर्ण गतिविधियों को नियंत्रित किया जा सकता है। इसमें चार quadrant metrology processor for active and deactive power, जिसे एनर्जी मेजरमेंट यूनिट या कंट्रोल यूनिट, जिसमें data processing data processing unit तथा सीरियल कम्युनिकेशन यूनिट होती है। आप इतना भी लिख देंगे कोई दिक्कत नहीं। इसे यूनिट में एनालॉग डिजिटल कन्वर्टर एडीसी भी लगा होता है, जो एनालॉग सिग्नल को डिजिटल सिग्नल में परिवर्तित करके कंट्रोल यूनिट को देता है, ठीक है। और इसका real time clock next point रहेगा, जो हमने बताया था चार पॉइंट होते हैं, तो नेक्स्ट का आरटीसी यूनिट जिसे कहते हैं। Real time clock RTC energy meter के कंट्रोल यूनिट को रियल टाइम सिग्नल प्रदान करती है। रियल रियल टाइम क्लॉक अधिकतर इलेक्ट्रिको सॉरी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस में में रियल टाइम देने के लिए प्रयोग की जाती है। यह एक आईसी है जो रियल टाइम सिग्नल प्रदान करती है। रियल टाइम क्लॉक दूसरे क्लॉक सिस्टम से बेहतर होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट हमारा डिस्प्ले यूनिट। आप इसे देख के नोट्स बना सकते हैं। अगर नोट्स बनाने में दिक्कत हो रही है तो आप चाहेंगे पीडीएफ मैं टेलीग्राम में सेंड कर दूंगा, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। लेकिन आपको टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करके वहाँ पे कमेंट करना पड़ेगा। डिस्प्ले यूनिट एनर्जी मीटर द्वारा मापी गई विद्युत ऊर्जा को प्रदर्शित करने के लिए डिस्प्ले यूनिट का प्रयोग किया जाता है। सामान्यतः Digital Energy Meter में लिक्विड क्रिस्टल डिस्प्ले एलसीडी का प्रयोग किया जाता है, जो मीटर यूनिट से जुड़ा होता है, ठीक है। यह एक प्रकार का आउटपुट डिवाइस है जो मीटर यूनिट द्वारा भेजे गए सिग्नल को अल्फ़ाबेट यानी अक्षर तथा नंबर अंकों के रूप में प्रदर्शित करता है। आपने देखा होगा एनर्जी मीटर में जो डिस्प्ले होती है हमारी, जितनी रीडिंग है वो शो होती है, वही चीज़ इसमें लिखा है। डिस्प्ले में आप जो जो चीज़ें देखते हैं वही आपको इसमें लिखना है। तो ठीक है, इस, ये यहीं पे हम टॉपिक एंड करते हैं। तो इस Video Lecture में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और आपको अगर इसका पीडीएफ चाहिए तो telegram group में ज़रूर ज्वाइन कीजिए और वहाँ पे कमेंट करिए, या वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप कमेंट कर दीजिए, कमेंट सेक्शन में, वहाँ पे आपको पीडीएफ दे दिया जाएगा, ठीक है। और कुछ भी कहना हो, सजेशन हो, क्वेरी हो, ज़रूर कमेंट कीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, थैंक्स फॉर वॉचिंग।